हाई ड्वेल्टीज, विल्कम टू एसीवेक कॉमेंस क्लासेंज, मैं हूँ तबिता और आज हम करने वाले हैं फाइनेशल मैनेजमेंट चेप्टर में टॉपिक कापिटल स्ट्रक्चर यानि कि हमारे बिजनस स्टडीज में अब ये प्रिक्टिकल पार्ट है कापिटल स्ट्र सबसे साथ है अगर आप इसे एक बार समझ लोगे अफकोस यह आपके लिए न्यू है वाट आप इसे एक बार जरूर समझना अच्छी तरीके से तो आपको एक क्लियर समझ आएगा ये वीडियो गाइस में दो पार्ट में बनाऊंगी एक में थेटिकल कंसेप हम अच्छी समझेंगे ठीक है क्योंकि इसके ऊपर ना बोर्ड में हमारा कोईशन आचुका है प्रेक्टिकल तो इसे अच्छी तरीके से देखना है और वो बोर्ड का कोईशन भी हम कवर करेंगे आप देखो का सबसे पहले मतलब क्या होता है यानि कि मिनिंग क्या होता है का पिटल मतल बॉख आए फो हमें पता है की दो जगे से बस्क्राइब टेट बॉर्ड फंड एकुटि मतलब ओनर्स फंड तो यानि कि अपने लोन लिया है आपने डेपेंचन इश्फिन इश्व किया इन एकुटि मतलब आपने शेरिख इश्व किया है और क्या लिखना इनो ने That is the proportion of debt and equity used for financing the operation of a business is called capital structure. So, आपके business में कितिना debt and equity है, उसको proportion capital structure खहलाता है. So, इसको कैसे calculate करते हैं? Debt upon में equity के, उससे भी करते हैं. Second, debt का proportion on total capital, यानि कि equity plus debt तो total capital बन गया. So, debt का proportion किसके reference में total capital. So, उस तरहिके से भी हम इसे calculate करते हैं. ठीक है? अब इसको एक अलग नाम से कैसे हम जानते हैं? Financial leverage. Financial leverage क्या होता है? That is the proportion of debt. Proportion of debt in the total capital. आपने debt कितना रखा है अपनी capital में? उसके calculation financial leverage कहलाता है. That is the proportion of debt in the total capital. So, इसको भी हम इनी formula से calculate करते हैं. So, financial leverage को मतलब अगर कोई आप से पूछे तो आप बता सकते हो ना? क्या होता है? That is the proportion of debt. यानि कि हमारे पास कितना financial leverage है? Debt कितना है? With respect to total capital. ठीक है? तो business debt क्यों use करता है? मतलब बिजनस अपने capital बनाने के लिए क्यों अधार पर पैसा लेता है? तो सबसे पहला reason क्या था इसका हम पहले भी पढ़ चुके है? Debt इसलिए लेखता है क्योंकि debt एक cheaper source of fund है. सस्ता पढ़ता है. उस पर हमें कोई भी tax देनी की ज़ुरत नहीं होती. हम पहले interest पे करते हैं, उसके बाद बज़ेंगे amount पे tax देते हैं. So, एक cheaper source of fund है, fixed rate of interest जाता है, जो के minimum है. Minimum in the sense यहीं नहीं है, यह कि बहुत सस्त है, लेकिन एक fixed amount है कि आपको इतना देना है. ना वो बढ़ रहा है, ना वो घट रहा है. तीक है, इसलिए एक cheaper source of fund है, लेकिन इसके पीछे एक और रास है. क्या है, किसे use करने से, बिजनस में share holders को फाइदा होता है. अब share holders को क्या फाइदा होता है? Share holders का जो earning per share है, यानि कि shares पर मिलने वाला उनका पैसा बढ़ जाता है. अब आप बोलोगे, ऐसे कैसे मैं, बिजनस में debt use हो रहा है और share holders का क्या फाइदा हो रहा है? तो yes, इस concept को हम practical part में अच्छी दरीके से समझेंगे, बट इस process को हम trading on equity नाम से जानते हैं. किस नाम से जानते हैं, guys? Trading on equity, यानि कि बिजनस में debt use करने से, आपके share holders की income increase हो जाती है, that is called trading on equity. आप देखो business की definition में बताती हूं, मैं, trading on equity refers to the increase in profit earned by the equity shareholder. trading on equity किसे कहते हैं? increase in the profit earned by the shareholder, equity shareholder, due to the presence of fixed financial charges. क्यों increase होती है? due to the presence of fixed financial charges, यानि कि interest की वज़े से, हमारे shareholder का benefit होने लग जाता है. So, इसे को हम trading on equity कहते हैं, ठीक है? So, अब कैसे होता है? यह हम practical part में समझेंगे. लेकिन इसके शर्त क्या होती है? कब benefit होता है? तो उसके लिए, guys, हम लोगों को जो analysis अभी पढ़ना है, उसे EBIT, EPS analysis कहते है, EBIT that is earning before interest in tax and EPS मतलब earning per share. ठीक है? अभी वो हम आगे पढ़ेंगे. अब trading on equity का मतलब समझ आ गया है, किसे कहते है, refers to the increase in the profit of the equity shareholder due to the presence of fixed financial charges like interest. इंट्रोस्ट की वज़े से shareholder का benefit हो रहा है, that process is called trading on equity. तो हम बिजनस में थो थोड़ा और debt इस्तिमाल करते हैं, थोड़ा और debt इस्तिमाल करते हैं, कि बहुत शेर्ट को benefit होना चाहिए. लेकिन उसके पीछे की shirt ही होती है, कि आपको तभी benefit हो सकता है, जब आपका return on investment जादा हो, किस से interest on debt से. तो यानि कि इसके सिर्फ एक condition है, तभी फायदा होगा, जब आपका return on investment जादा होगा interest on debt से. अब इसका क्या मतलब होगा? अगर मैं लोन लेती हो, तो मुझे 10% interest rate भनना पड़ता है. ठीक है, तो ROI कितना interest कितना होगा मेरा 10%? अब मेरा ROI जादा होना चाहिए, ROI का मतलब होता है, आपका earning before interest in tax with respect to आपने चितनी capital employed करी. इन्टु 100, इसका क्या मतलब है? देखो, formula तो जो है, लेकिन इसको पहले मतलब समझेंगे. अगर मैंने business में 10 lakh रुपे लगाए, और मुझे 2 lakh की income होगा है. इसका इंकम मैं तो earning before interest in tax, 10 lakh रुपे लगाने पर 2 lakh रुपे के income होती है. इंटु 100, तो मेरा ROI कितने पर इंकम और करी हूं अपनी capital के, इतना पैसा लगाने पर इतना अंकरते हैं. कई बार कोई कहते है ना में कि भाई इतना लगा डबल हो जाएगा भाई इतना लगा दस गुना हो जाएगा तो अगर हमारा ROI जादा है और इंट्रास रेट कम है तो तो बिसनस पैसा फाइदा होगा आपका ट्रेडिंग और इकुटी करने का आपको बेनेफिट मिलेगा लेकिन अगर कम है यही अगर आप प्रॉफिट कमारे होते हैं सपोस्स पचास हजार कम कमारे हो और इंट्रास जादा है तो हम नुकसान में चले चाहते हैं तो यह तो गाइस था एक conceptual knowledge क्योंकि अभी जब हम practical part करेंगे उसके लिए इस knowledge का होना बहुत जादा सरूर है तो second part जरूर देखिएगा अगर आपने वो miss कर दिया ना तो बहुत कुछ मिस कर दोगे ठीक है तो उस part को जरूर देखना है